Hi friend, welcome back to my channel. आज हम लोग पढ़ेंगे बेसिक वायरिंग। इस टॉपिक से रिलेटेड आज हम लोग क्वेश्चन करेंगे, जो कि Electrician और Jr. इंजीनियर दोनों ही एग्जाम के लिए यह टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आजकल क्वेश्चन हाई हो गया है, तो उसी टाइप का क्वेश्चन आज हम आपको बताने वाले हैं। बहुत लोगों ने ये मैसेज किया कि सर हिंदी में बताइए, तो आज का ये सेशन हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में होने वाला है, ताकि आपको समझने में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं हो। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और जो लोग भी हमारे चैनल पे अभी नए हैं, प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको अपडेट्स मिलता रहे। और किसी भी प्रकार का अगर प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और किसी भी टॉपिक का अगर आपको वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट करें, नेक्स्ट डे आपको उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो मिल जाएगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, और वीडियो को लास्ट तक देखिए। 40 क्वेश्चन इस टॉपिक का हम पहले ही करवा चुके हैं, तो हम लोग 41 नंबर से स्टार्ट करते हैं इस सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन। और जो भी लोग देख रहे हैं एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, how the conduit pipe are specified, मतलब कंड्यूट पाइप कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं। ऑप्शन में हमारा दिया है length in metre, wall thickness in mm, inner diameter in mm और आउटर डायमीटर इन एमएम। तो जो कंड्यूट पाइप है उसको निर्दिष्ट करने के लिए हम इसका आउटर डायमीटर को देखते हैं, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो आउटर डायमीटर इन एमएम, इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, outer diameter in MM. Next question है हमारा, what is the fusing factor of rewirable fuse, मतलब पुनः तार बांधने योग्य फ्यूज के लिए फ्यूजिंग फैक्टर क्या है। तो रिवाइवेबल फ्यूज का जो फ्यूजिंग फैक्टर होता है वो 1.4 होता है, ये आपको याद रखना होगा। रिवाइवेबल फ्यूज का फ्यूजिंग फैक्टर 1.4 होता है, इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the purpose of underwriter knot for the pendant holder connection, मतलब पेंडेंट होल्डर संयोजन के लिए अंडर राइटर की गांठ का उद्देश्य क्या है। तो अंडर राइटर का गांठ का जो मेन उद्देश्य है वो होता है reduce the strain from the terminals of accessories, मतलब सामान के टर्मिनलों के तनाव कम करता है ये अंडर गांठ। अंडर गांठ का मेन उद्देश्य पूछा गया है।
इसका आंसर हो जाएगा reduce the strain from the terminal of accessories. Next question हम लोग देखते हैं, what is the type of fuse. Figure में जो दिख रहा है ये किस टाइप का फ्यूज है। आजकल फिगर वाला क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है, सिंबल वाला क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है, इसलिए इस, इस टाइप का क्वेश्चन ज़्यादा करवाएंगे आज हम। What is the type of fuse, किस प्रकार का ये फ्यूज है जो आपको ये फिगर में दिख रहा है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा, आप देख करके समझें, हमारा जो आंसर हो जाएगा ये हाई रेप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज है। इसका बी ऑप्शन सही है, हाई रेप्चरिंग क्षमता फ्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the name of electrical accessories, मतलब विद्युत सामग्री का नाम क्या है। ये जो फिगर में आपको दिख रहा है इसका नाम क्या है, तो इसका जो नाम है आप फिगर से देख करके बताएंगे। इसका नाम है एडिशन स्क्रू टाइप होल्डर। जो फिगर में दिख रहा है इसका नाम क्या है, वो एडिशन स्क्रू टाइप होल्डर है, इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what is the name of symbol use in wiring circuit. Wiring circuit में यूज किया हुआ ये सिंबल का नाम क्या है, तो इस सिंबल को हम लोग क्या बोलते हैं, 46 नंबर का देख लीजिए। इस सिंबल को हम लोग बोलते हैं प्लग एंड सॉकेट। ये जो दिख रहा है आपको इसका नाम है प्लग एंड सॉकेट, इसलिए 46 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्लग और सॉकेट। डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which type of load is protected by L series MCB. L series MCB किस टाइप के लोड को प्रोटेक्ट करता है, मतलब हिंदी में बोले तो एल श्रेणी एमसीबी के द्वारा किस प्रकार के भार को सुरक्षित किया जाता है। तो एल श्रेणी एमसीबी से हम लोग गीजर को सुरक्षित करते हैं, इसलिए बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, गीजर। इसका बी ऑप्शन सही है, गीजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type of switch is use in the circuit. किस प्रकार का स्विच सर्किट में उपयोग करते हैं। तो देखिए 48 नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो ये जो दिख रहा है वो टू वे स्विच है, इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, two way switch. Next question है हमारा, what is the effect of low current rated cable use to connect higher current load. मतलब कम धारा रेटेड केबल को उच्च धारा भार में जोड़ने का क्या प्रभाव होगा। तो इसका जो प्रभाव होगा वो केबल का हीट बढ़ जाने से केबल डैमेज हो जाएगा, इसलिए इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, cable damage due to heat, मतलब गर्मी के कारण केबल खराब हो जाना, यही इसका प्रभाव पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the name of conduit accessories. ये जो फिगर में दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो इसका देखिए 50 नंबर का इसका इंस्पेक्शन बैंड इसको बोलते हैं, निरीक्षण बैंड। हम क्वेश्चन को थोड़ा फास्ट करते हैं क्योंकि कम समय में आपका ज़्यादा क्वेश्चन REVISION हो सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many two way switch with intermediate switch are use to control one lamp from three different phases. मतलब मध्यवर्ती स्विच के साथ कितने टू वे स्विच एक लैंप को तीन अलग अलग स्थानों से नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाते हैं। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो दो हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन सही है, टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the advantage of concealed wiring, मतलब कंसील्ड वायरिंग का क्या फायदा है। तो 52 नंबर का हम देखते हैं, इसमें जो फायदा होता है वो मॉइस्चर से हमको प्रोटेक्ट करता है कंसील्ड वायरिंग, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रोटेक्शन अगेंस्ट मॉइस्चर, नमी से सुरक्षा। और what is the name of diagram, जो डायग्राम देख रहा है इसका नाम क्या है, आरेख का क्या नाम है, तो आप डायग्राम को देख करके बताइएगा। इसका जो नाम है वो सर्किट डायग्राम है, ये इसका डी ऑप्शन सही है, सर्किट डायग्राम। इंस्टॉलेशन प्लान ये नहीं है, लेआउट प्लान भी ये नहीं है और वायरिंग डायग्राम भी ये नहीं है। ये डायग्राम जो है वो सर्किट डायग्राम है, इसलिए इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the fusing factor for high rupturing capacity fuse, मतलब एचआरसी फ्यूज का फ्यूजिंग कैपेसिटी क्या है, फ्यूजिंग गुणांक। तो एचआरसी फ्यूज का फ्यूजिंग फैक्टर इसमें पूछा गया है, तो 54 नंबर का हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका फ्यूजिंग फैक्टर 1.1 होता है, ये याद रखना है आपको। एचआरसी फ्यूज का फ्यूजिंग फैक्टर 1.1 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type of relay can be operate at both AC and DC, मतलब कौन सा रिले है वो एसी और डीसी दोनों धारा से ऑपरेट होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो इंपल्स रिले, इसका सी ऑप्शन सही है। आवेग रिले जो है वो एसी और डीसी दोनों से संचालित होता है, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the name of accessory use in electrical appliance. ये जो फिगर दिख रहा है वो electrical एप्लियंस में यूज किया जाता है, तो इसका नाम क्या है, मतलब विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सामग्री का नाम क्या है, जो दिख रहा है इसका नाम क्या है। 56 नंबर का देखिए, ये iron connector with direct entry, इसका नाम है सीधे प्रवेश साथ लौह संयोजक, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of accessories symbol. ये जो सिंबल दिख रहा है इस सिंबल का नाम क्या है? 57 नंबर का देखिए, ये जो सिंबल है वो multi position switch single pole है। ये बहुस्थित एकल ध्रुव स्विच इसका इस सिंबल का नाम है। इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose of flexible rod in domestic wiring. मतलब घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य है? घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य है? इसका 58 नंबर का जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा कनेक्शन ट्रांसपोर्टेबल अप्लायंस, मतलब ट्रांसपोर्टेबल उपकरण कनेक्शन के लिए हम लचीली तारों का उपयोग करते हैं। इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which type of circuit breaker is use above 100 ampere circuit rating. किस टाइप का सर्किट ब्रेकर यूज करते हैं 100 एम्पियर से ज़्यादा अगर रेटिंग हो तब? तो 59 नंबर का जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, अगर 100 एम्पियर से ज़्यादा हमारा पावर है तो हम module case circuit breaker use करते हैं, यानी एमसीसीबी। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, module case circuit breaker. Next question है, what is the purpose of thin coating on copper fuse wire. मतलब तांबे के फ्यूज तार पर टीन का कोटिंग का करने का क्या उद्देश्य है, यही इसमें पूछा गया है। तो 60 नंबर का देखिए इसका सी ऑप्शन सही है, prevent oxidation of copper wire, मतलब तांबे के तार का ऑक्सीडेशन को रोकना, मतलब ऑक्सीकरण को रोकना, इसीलिए हम टीन का कोटिंग करते हैं, इसलिए सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। What is the name of four insulating conductor group. चार कुचालित चालकों के समूह का क्या नाम है? तो इसको बोलते हैं क्वार्ट्ज। इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many two way switch are required in godown wiring circuit to control four lamp. मतलब चार लैंप को नियंत्रित करने के लिए गोदाम वायरिंग सर्किट में कितने दो तरह के स्विच आवश्यक है? तो कितने दो तरह का स्विच लगाते हैं? तो 62 हो जाएगा, वो तीन तरह का लगाना पड़ेगा। इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Why three why tree system of wiring most suitable for multi storage building. मतलब बहुमंजिला इमारत के लिए तारों की ट्री प्रणाली सबसे उपयुक्त क्यों है? तो ये सबसे क्यों उपयुक्त है ट्री प्रणाली, वो 63 नंबर का है। इसलिए उपयोग है कि कई फ्यूजों के एक साथ दोष ढूंढने में सरलता, मतलब easy in fault finding with many fuse, इसीलिए हम ट्री प्लानिंग का यूज करते हैं।
फॉल्ट ढूंढने में ये हमें मदद करती है। इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which which is use as a filler material for fixing screw hole on ceiling, मतलब सेलिंग में स्क्रू का छेद भरने हेतु भराव पदार्थ के रूप में हम किसको यूज करते हैं? तो इसमें सबको पता है ये नायलॉन का यूज होता है, इसलिए इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the symbol of indicates, यह प्रतीक क्या है जो दिख रहा है आपको, ये किस चीज का प्रतीक है? यह सीलिंग फैन का, ये सबको पता होना चाहिए। बी ऑप्शन इसका सही है। जो भी लोग देख रहे हैं वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of relay, जो फिगर में दिख रहा है इस रिले का नाम क्या है? 66 नंबर, तो इस रिले का जो नाम है वो ड्राई रीड रिले है। इस फिगर में जो दिख रहा है ये ड्राई रीड रिले है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what is the name of diagram, जो डायग्राम दिख रहा है ये किस चीज़ का डायग्राम है, आरेख का नाम बताना है आपको। 67 नंबर का ये जो डायग्राम दिख रहा है वो इंस्टॉलेशन प्लान का डायग्राम है, स्थापना योजना, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है where the iron clad double pole, मतलब ICDP main switch is use, मतलब आईसीडीपी मुख्य स्विच का उपयोग कहाँ किया जाता है? आईसीडीपी मुख्य स्विच का उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? 68 नंबर का हो जाएगा, इसका हो जाएगा सिंगल फेज डोमेस्टिक इंस्टॉलेशन में हम यूज करते हैं। किसका? आईसीडीपी मुख्य स्विच का। कहाँ यूज करते हैं? सिंगल फेज डोमेस्टिक इंस्टॉलेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which electrical accessories belong to general classification of accessories, मतलब कौन सी विद्युत सामग्री सामानों के समान वर्गीकरण से संबंधित है? तो 69 नंबर का जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सेलिंग रोज, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा सेलिंग रोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the application of DC series MCB, मतलब डीसी श्रृंखला एमसीबी का अनुप्रयोग कौन सा है? 70 नंबर का हमारा जो ऑप्शन है वो हो जाएगा लोकोमोटिव, डीसी सीरीज एमसीबी का हम लोकोमोटिव में यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम थोड़ा फास्ट कर रहे हैं क्योंकि कम समय में आपका ज़्यादा क्वेश्चन रिवाइज हो जाए। 71 what is the term of the time taken by fuse to interrupt the circuit in fault, मतलब दोष में सर्किट को बाधित करने के लिए फ्यूज द्वारा लिया गया समय क्या कहलाता है? तो 71 नंबर का है वो कट ऑफ फैक्टर कहलाता है, इसलिए इसका सी ऑप्शन सही है, cut off factor. Next question है which place of tree system of wiring is most suitable, 72 number का कहाँ पे वायरिंग का ट्री सिस्टम स्थान का सबसे उपयुक्त है? तो 72 नंबर का हमारा हो जाएगा मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग में हम यूज करते हैं। पहले भी ये क्वेश्चन था दूसरे टाइप से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum PVC conduit size to make safe cloud bonding. सुरक्षित ठंडा मोड़ने के लिए पीवीसी नली का अधिकतम आकार होना चाहिए। 73 नंबर का हमारा हो जाएगा, ये 25 एम एम का होना चाहिए। ये सब याद रखने वाला क्वेश्चन है, याद रख लीजिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why separate wiring is recommended for the home theatre wiring and power wiring. Home theatre wiring और पावर वायरिंग के लिए अलग वायरिंग की सिफारिश क्यों की जाती है? तो 74 नंबर का जो हमारा आंसर है, अवॉइड electrical इंटरफेरेंस, मतलब बिजली के व्यक्तिकरण से बचने के लिए हम सेपरेट वायरिंग करते हैं होम थिएटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the name of lighting circuit. ये जो सर्किट दिख रहा है लाइटिंग सर्किट, इसका नाम क्या है यही बताना है आपको। प्रकाशीय परिपथ का नाम बताएं। 75 नंबर का जो आंसर है वो गोडाउन लाइटिंग वायरिंग का है। ये फिगर देख करके हमको बताना है, गोदाम प्रकाश वायरिंग का फिगर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the tool use to bend conduit. Conduit को बेंड करने के लिए कौन सा टूल का यूज करते हैं? 76 नंबर का देखिए, हम यूज करते हैं हिक्की बेंड करने के लिए। आशा करते हैं कि जो हिंदी वाले लोग हैं उनको भी समझने में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं हो रहा होगा। What is the expansion of MCB. MCB का एक्सपेंशन मतलब इसका फुल फॉर्म पूछा गया है। एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिए इसका होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ये सबको पता होना चाहिए, इसका बी ऑप्शन सही है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक जरूर करिएगा और शेयर करिएगा। और किसी भी प्रकार का अगर प्रॉब्लम हो समझने में या फिर कोई क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई करूंगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हर कमेंट का मैं सेपरेट रिप्लाई करूंगा। Thank you.